एक 2BH के अपार्टमन 25 से 30 लाख में नौएडा और नौएडा एक्स्टेंशन के किसी सोसाइटी में मिलना आज के टाइम में इंपॉसिबल है वही पे गाज़ाबाद के राजनकर एक्स्टेंशन और NH24 में भी इस रेंज में खास कुछ भी नहीं मिलता पर 25 से 30 लाख में वो भी प्रेमियम अपार्टमेंट्स दिल्ली के दिल्शाद गार्डन मेट्रो स्टेशन से केवर 10 से 15 मिनट की दुरी पे और वो भी Noida और Noida Extension की Societies के Comparable Options में वो भी उस एरिया में जो की एक Middle Class Affordable Housing का हब बनता जा रहा है तो चलिए जानते हैं इस एरिया के बारे में बोपुरा गाज़ाबाद, आज के टाइम में एक गाज़ाबाद की High Highs Apartments का एक Affordable Area काफी तेजी से ड्वलप हो रहा है दिल्शाद गाडन के बेहती नस्दीक ये एरिया लोनी बोपुरा रोड पे बढ़ता है और वहीं पे वजीराबाद रोड के थू कनेक्ट होता है इस एरिया में Lower Middle Class से लेके Upper Middle Class के Residential Options बन रहे है इस दिल्ले के काफी नस्दीक होने की वज़ा से और वो भी एक Affordable कीमत में Options होने की वज़ा से इस एरिया की Demand भी काफी तेजी से बढ़ रही है वो पुरा के एरिया में काफी सारे High-Rise Apartments का Construction हो गया है और साथ ही में आज हे टैमें हो भी रहा है एक Average 2 BHK के Options 25 से लेके 40 लाग तक और वहीं पर 3 BHK के 45 से 60 लाग तक उपलब्थ होने की वज़ा से काफी सारे Middle Class जो नौइडा या गाज़बाद के अलग-अलग एरियास में अपने लिए घर का सपना पोला नहीं करता है तो शायद ये एरिया उनके लिए एक affordable और एक investable options प्रदान करता है एरिया में काफी सारे prominent एरिया जिसमें कोईल एंकलेव, डेली 99, आक्सी होंस, बारत सिटी जैसे काफी सारे apartments डिवलप हो रही है और अगर इन societies को Noida या किसी भी और एरिया के apartment complexes के साथ में compare किया चाहे तो काफी अच्छे features और amenities के साथ में आते हैं और और एरिया उन सभी लोगों के लिए जो अपने लिए एक affordable और एक gated complex में अपने लिए flats देख रहे हैं शायद उनके लिए एरिया एक अच्छा option प्रदान करता है